तो आज बात होगी Varun Gandhi की। जी हां, आज हम Varun Gandhi की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब Varun Gandhi बदले बदले से दिख रहे हैं। हम क्यों कह रहे हैं कि Varun Gandhi बदले बदले से दिख रहे हैं? दरअसल इन दिनों Varun Gandhi ने BJP की, प्रधानमंत्री की, BJP के शीर्ष नेतृत्व की, BJP की पॉलिसियों की आलोचना करना लगभग बंद कर दिया है। यह तो एक बात, सिर्फ आलोचना करना ही बंद नहीं किया है, उन्होंने अब प्रधानमंत्री मोदी और BJP के ट्वीट को भी रिट्वीट करना शुरू किया है। हालांकि पहले भी वो प्रधानमंत्री या BJP का नाम लेकर उन्होंने आलोचना नहीं की, लेकिन जितने आ, तीखे तौर पर सवाल उन्होंने अपनी सरकार से पूछे, वैसे सवाल तो विपक्ष भी कम ही पूछता रहा। पूरे पांच साल Varun Gandhi लगभग विपक्ष की मुद्रा में रहे। उन्होंने अपने को Pilibhit तक सीमित रखा और Pilibhit से ही BJP पर लगातार सवाल करते रहे। BJP की नीतियों पर, किसानों को लेकर, बेरोजगारों को लेकर, इसके अलावा जितनी भी पॉलिसीज BJP के यही अग्निवीर को लेकर के सवाल करते रहे। लेकिन अब जबकि चुनाव में कुछ महीनों का वक्त बचा है, कुछ हफ्तों का वक्त बचा है, Varun Gandhi बदले बदले से नजर आ रहे हैं। लगातार BJP के कार्यकर्ताओं, नेताओं को निशाने पर लेने वाले Varun Gandhi आखिर क्यों बदलते जा रहे हैं? क्या BJP के शीर्ष नेतृत्व से उनकी बात हो गई है? क्या BJP उन्हें दोबारा टिकट देने जा रही है? अगर संगठन की माने तो BJP इसके फेवर में बहुत नहीं थी, लेकिन माना जा रहा है कि इन दिनों BJP का जो शीर्ष नेतृत्व है, या तो प्रधानमंत्री के स्तर पर या अमित शाह के स्तर पर या शीर्ष संगठन के स्तर पर, कहीं ना कहीं कोई ना कोई आश्वासन जरूर है कि शायद Varun Gandhi को इतने विरोध के बावजूद भी उन्हें वापस टिकट दिया जा सकता है। अच्छा, इसके अलावा भी कुछ बातें हैं। इस वक्त पंजाब में, पंजाब हरियाणा बॉर्डर पर किसानों का एमएसपी को लेकर बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है और एमएसपी की गारंटी और आ, की मांग को लेकर के, किसानों की पेंशन को लेकर के आ, पंजाब और हरियाणा के किसान डटे हुए हैं। देश भर में उनके उनके वीडियोस, उनके दृश्य देखे जा रहे हैं कि आखिर किस तरीके से किसानों ने दिल्ली कूच को लेकर के अपनी जिद ठान रखी है और सरकार किस तरीके से दिल्ली पहुंचने में उनके राह में रोड़े अटका रही है, कील ठोक रही है। लेकिन आप ध्यान दें, Varun Gandhi ने एक भी ट्वीट अभी इस पूरे विषय पर किसानों के लिए नहीं किया है।
सिर्फ आ, किसानों को लेकर के ही नहीं, ना तो उन्होंने कोई कहीं बयान दिया है किसानों को लेकर, लेकिन आप याद करिए जब पिछली बार आ, बहुत बड़ा जब किसान आंदोलन हुआ था तब वरुण गांधी किसानों के बीच तक पहुंच गए थे, लगातार सवाल पर सवाल सरकार से पूछते रहे। लेकिन इस वक्त जो किसान आंदोलन चला है, चल रहा है, उन्होंने फिलहाल इससे खुद को दूर रखा हुआ है, जबकि वे वही मुद्दे हैं जिसके लिए न जाने कितने ट्वीट्स और कितने बयान वरुण गांधी के हैं उनकी एमएसपी की गारंटी जैसे मुद्दों को लेकर। तो ये बिल्कुल साफ दिखा रहा है कि वरुण गांधी अब दोबारा से BJP के साथ होते हुए दिख रहे हैं। एक वक्त ये माना जा रहा था कि वरुण गांधी विपक्ष का कैंडिडेट हो जाएंगे, BJP के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अब लग रहा है कि चाहे मेनका गांधी ने किया हो या फिर वरुण गांधी ने खुद अपना रिश्ता दोबारा BJP से ठीक किया हो, लेकिन यह हुआ तो जरूर है। उत्तर प्रदेश की जो BJP है वो निश्चित तौर पर इसके खिलाफ थी। जो हमारी जानकारी है कि इतना कुछ बोलने के बाद वरुण गांधी को अब दोबारा मौका नहीं दिया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा लगता है कि वरुण गांधी भी कच्चे खिलाड़ी नहीं हैं और वो अपनी डीलिंग किसी सूरत में जो स्टेट के लीडरशिप है उसके लेवल से करना भी नहीं चाहते, और कहीं ना कहीं दिल्ली में कोई ना कोई बात, कोई ना कोई मुलाकात, कोई ना कोई डील हुई है या फिर उस राह पर है कि दोबारा से वरुण गांधी को BJP से ही चुनाव लड़ाया जाए। शर्तिया तौर पर फिलहाल कुछ भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन इतना तो माना जा सकता है कि अब मां और बेटे दोनों, यानी कि मेनका गांधी और वरुण गांधी, दोनों की BJP के बड़े नेताओं से कोई ना कोई बातचीत हुई है, चल रही है, जिसके जरिए दोबारा से वरुण गांधी को पार्टी में उसी राह पर लाने की कोशिश है। आज जो उन्होंने ट्वीट किया है प्रधानमंत्री का भाषण, प्रधानमंत्री ने आज जो दो दिनों की BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी हुई और, और उस राष्ट्रीय कार्यकारिणी में उन्होंने जो बातें कार्यकर्ताओं को लेकर, BJP को लेकर बोला है, ये बात इसके एक क्लिप को वरुण गांधी ने ट्वीट किया है। अमूमन BJP के नेताओं को तो छोड़ दीजिए, BJP के कार्यकर्ता, BJP के झंडा, BJP का झंडा, पोस्टर, बैनर, इन सबों को वरुण गांधी लगभग अछूत मानते रहे। पूरे पांच साल अपने पूरे कंस्टिट्यूएंसी में उन्होंने BJP का झंडा तक नहीं लगाया, BJP का पोस्टर बैनर तक नहीं लगाया, किसी कार्यक्रम में शिरकत तक उन्होंने BJP का नहीं किया। लेकिन अब लगता है सब कुछ बदल रहा है और वरुण गांधी दोबारा से BJP के प्रति सॉफ्ट होते दिख रहे हैं, BJP के साथ जाने की कोशिश करते दिख रहे हैं, दोबारा से BJP में अपनी वही स्थिति चाहते हुए दिख रहे हैं, ऐसे में कुछ न कुछ बात जरूर है। तो क्या अब Pilibhit पर बहस बंद होनी चाहिए कि क्या BJP किसी और को चुनाव लड़ाएगी या फिर Varun Gandhi ही उम्मीदवार होंगे? तो एक बात तय है कि Varun Gandhi की अपनी बड़ी फॉलोइंग Pilibhit में है। उनकी एक आ, आ, उनके अपने बनाए हुए कार्यकर्ता, उनके साथ चलने वाले लोग एक बड़ी तादाद है। लेकिन BJP का जो वहां का संगठन है वो उतना ही नाराज है Varun Gandhi से, क्योंकि पूरे पांच साल Varun Gandhi ने उन्हें सिर्फ इग्नोर ही नहीं किया, उन्हें तरीके से कह सकते हैं उन्हें इज्जत भी नहीं दी, यानी बेइज्जत ही करते रहे। ऐसे में BJP का कार्यकर्ता तो नाराज है, लेकिन Varun Gandhi की अपनी फॉलोइंग वहां है और कहा जा रहा है कि अगर दोबारा वो BJP के साथ आ, के टिकट पर आते हैं तो उनके लिए जीत बहुत मुश्किल नहीं होगी, जीत आसान हो जाएगी। और BJP के शीर्ष नेतृत्व के बारे में तो एक ही, एक ही लाइन है कि विनेबिलिटी फर्स्ट, देश आगे देश पहले के अलावा चुनाव में तो उनके लिए विनेबिलिटी फर्स्ट है। तो क्या विनेबिलिटी फर्स्ट जो आ, जो बात Varun Gandhi से जुड़ रही है, क्या BJP ने यही देखकर सचमुच फैसला कर लिया है कि Varun Gandhi को दोबारा से उम्मीदवार बनाएंगे? हालांकि कई स्थानीय और उस इलाके के BJP नेताओं का दिल टूट जाएगा, लेकिन यह सच है कि अब Varun Gandhi दोबारा से BJP की राह लौटने लगे हैं और कहीं ना कहीं उनकी मां, वो खुद और BJP का शीर्ष नेतृत्व सभी इस वापसी में शामिल हैं।